हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल कक्षा गणित में। ये है क्वेश्चन नंबर दसवां, इसमें लिखा हुआ है इंटीग्रेशन करना है zero to pi by two, zero to pi by two, two log sine x, two log sine x, two log sine x minus log log sine two x, sine two x और ये इंटू डी एक्स। इस प्रकार से देखो ये प्रश्न है, इसको भी हम आई बराबर लिख लें। देखो कैसे करोगे, तो अब इसको यहां पर देखो इस प्रकार हल कर लें। इंटीग्रेशन की लिमिट है जीरो से पाई बाई टू और टू इंटू में log sine x into d x. एक प्रश्न यहां से अलग बना लें, फिर माइनस का निशान लगाओ, इंटीग्रेशन की लिमिट जीरो से पाई बाई टू और ये लिखा है लॉग साइन टू एक्स को हम लिख सकते हैं two sine x into cos x into d x. ठीक है, इतनी बात, इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है। ठीक है, आगे देखो इसको ऐसे लिख दें, इंटीग्रेशन की लिमिट जीरो से pi by two, two into में log sine x, two into log sine x और यहां से माइनस, अब देखो आगे जीरो से पाई बाई टू, ये आपका ज्यों का त्यों, इसको यहां से अगर log m into N होता है तो log m plus log n हो जाता है, तो यहां से ये देखो इंटू है ना बीच में, तो ये प्लस में हो जाएगा, log दो dx लिख दें plus log sine x dx लिख दें और plus log cos x dx लिख दें। बस लिमिट हमारी वही रहेगी, जीरो से पाई बाई टू, जीरो से पाई बाई टू। इतनी बात ठीक है। एक बात और, ये माइनस है ना, माइनस है तो ये प्लस वाले जो भी साइन है वो आपके माइनस में चले जाएंगे, ये माइनस का हो जाएगा, ये भी आपका देखो माइनस का हो जाएगा। अब ठीक है बात, चलो और आगे देखो, बराबर इंटीग्रेशन जीरो से pi by two, two into log sine x. एक बात तो साफ दिख रही है कि log sine x dx और यहां पर दो log sine x dx, तो एक माइनस का ये कम हो जाएगा, तो यहां से हमें मिलेगा log sine x dx। इसका और इसका देखो हमने हिसाब किताब कर लिया, two log sine x dx और ये आपका वन, एक का है ना, एक एक का ही गुणा तो माना जाएगा, इसमें दो का गुणा है, तो log sin x dx ये माइनस का है, ये प्लस का दो है, तो यहां से एक बचेगा log sin x dx। ठीक है, और फिर इसके बाद में माइनस, ये log दो आपकी अचर संख्या है, इसका समाकलन हमें नहीं करना है, बस समाकलन में लिखना है जीरो से pi by two one into d x.
ठीक, वन इंटू डी एक्स लिख दें और फिर इसके बाद माइनस इंटीग्रेशन जीरो से पाई बाई टू लिखेंगे और यहां लिख दें लॉग, इस पर हम प्रॉपर्टी यूज कर लेते हैं। देखो जीरो से pi by two log cos x के जगह पर लिख दें pi by two minus x और इंटू डी एक्स, बात ठीक है। और आगे थोड़े बढ़े और आगे देखो जीरो से pi by two log sine x d x minus log दो अपना ज्यों का त्यों, यहां वन का समाकलन हमें x लिखना है, जीरो से पाई बाई टू लिखना है, फिर माइनस यहां देखो इंटीग्रेशन जीरो से पाई बाई टू और log cos 90 minus theta sine theta मतलब साइन एक्स लिखना है और dx। अब आप देख सकते हो ये प्लस का है ये माइनस का, पूरा कैंसिल हो रहा है, हो रहा कि नहीं? बस यही आंसर है, समझो बराबर का निशान लगाओ, लॉग दो आप ज्यों का त्यों लिख दें, फिर बस इसकी लिमिट रखोगे pi by two minus x का मान जीरो, ठीक है। बस इसका आंसर हमें मिल जाएगा pi by two log two, pi by two log two, ठीक है। आई बराबर हमें जो निकालना था वो मिल गया, आई बराबर pi by two log two, ठीक है। ये आपका देखो प्रश्न क्वेश्चन नंबर दसवां है, बहुत ही बढ़िया इंपॉर्टेंट। अब हम ये हमने जैसा कि बताया कि इस एक्सरसाइज से बोर्ड एग्जाम में जरूर क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो इसको ना कंप्लीट कर लें और साथ ही साथ इसके जो एग्जाम्पल हैं उनको भी कंप्लीट कर लें, ठीक है। अभी हम कुछ एग्जाम्पल भी आपको करवाएंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां देखो, ठीक है, इसको रब कर लें। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखो, चलो क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखो क्या है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, इंटीग्रेशन की लिमिट दी गई है माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू और ये लिखा है sine square x d x, इसका हमें देखो समाकलन करना है, ठीक है। ये है माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू। देखो बच्चों हमने एक आपको अभी प्रॉपर्टी बताई, वो पहले प्रॉपर्टी रिकॉल करा दें। Minus a to plus a f x d x, अगर इस फॉर्म में कोई आपका फलन लिखा होता है तो उसका हमें समाकलन पता है two time zero to a f x d x हो सकता है या इसका आंसर जीरो भी हो सकता है। इसका answer two time zero to zero to a f x d x कब हो सकता है? इसका आंसर तब हो सकता है जब एक्स समफलन हो, और समफलन का मतलब f of minus x equal to f x होता है, तो यहां पर यह समफलन होता है और समफलन के लिए आंसर हमें यह देना होता है। जीरो तब होता है जबकि F of minus x बराबर माइनस एफ एक्स आ जाए, अर्थात जब विषम फलन होता है तब इसका आंसर क्या होता है, जीरो। तो बस यहां पहले चेक कर लेते हैं, देखो इसी फॉर्म में तो है minus a to plus a, minus pi by two से प्लस पाई बाई टू, इसी फॉर्म में तो है। तो यहां पर हम पहले चेक कर लेते हैं, ये देखो हमें फलन दिया गया है उसका मान है साइन स्क्वायर एक्स, है कि नहीं। अब यहां पर हम x का मान माइनस एक्स रख के चेक कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर एक्स का मान कितना लिख दें, माइनस एक्स। अब साइन माइनस थीटा बराबर माइनस साइन एक्स होता है, लेकिन ये है इसका स्क्वायर, तो जब स्क्वायर करोगे तो प्लस में हो जाएगा, तो ये हमें साइन स्क्वायर एक्स मिलेगा, जो कि हम एफ एक्स लिख सकते हैं। देखो एफ एक्स लिख सकते हैं। तो यदि ऐसा होता है कि एफ ऑफ माइनस एक्स बराबर एफ एक्स आता है तो इसका आंसर समफलन ये माना जाता है, तो इसका आंसर आता है two time integration zero to a f x d x. तब इसको हम ऐसे लिखेंगे, आई बराबर integration minus pi by two से प्लस पाई बाई टू और ये sine square x d x है, इसका आंसर हमें देना है integration zero to zero to pi by two, इसकी लिमिट हो जाएगी, और इससे दो से देखो मल्टीप्लाई हो जाएगा, दो से मल्टीप्लाई हो जाएगा, और ये sine square x d x आपका ज्यों का त्यों। अब देखो इसका समाकलन कर दो, कैसे करते हैं समाकलन, दो आपका ज्यों का त्यों, साइन स्क्वायर एक्स, देखो हमने आपको फॉर्मूला कॉस टू एक्स वाले फॉर्मूले से बताया, या प्रॉपर्टी भी लगा सकते हो। अभी एक पहला प्रश्न जो था ना वही तो है ये, या इसको ऐसे कॉस टू एक्स बराबर लिख सकते हैं one minus two sine square x, जबकि टू साइन स्क्वायर एक्स बराबर होता है one minus cos two x. यहां से दो हटाओगे तो दो से यहां भाग लग जाएगा, तो साइन स्क्वायर एक्स की value one minus cos two x बटे टू हो जाएगी। ठीक है, तो यहां से साइन स्क्वायर एक्स के जगह पर हमें लिखना है इंटीग्रेशन की ये लिमिट है जीरो से पाई बटे दो, साइन स्क्वायर एक्स को लिखना है one minus cos two x और अपॉन में टू और ये इंटू डी एक्स। इतनी बात ठीक है। ठीक, अब इसका देखो समाकलन करोगे, ये दो से इस दो को आप कैंसिल कर सकते हो, वन का समाकलन एक्स लिख दें, लिमिट रख दें जीरो से पाई बटे दो, फिर माइनस कॉस टू एक्स का हम साइन टू एक्स समाकलन लिख लें और टू से भाग कर दें, बस लिमिट रख दें जीरो से पाई बटे दो, बस लिमिट लेते ही आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो यहां x का मान पहले लिखेंगे पाई बाई टू और फिर माइनस एक्स का मान जीरो लिखेंगे, ये तो काम खत्म हो गया। अब माइनस, ये देखिए एक बटे दो जो बटे में दो लिखा है उसको हम बाहर निकाल लें। अब साइन टू एक्स का मान लिख दें पाई बाई टू, फिर माइनस साइन एक्स का मान लिख दें जीरो, तो यहां से हमें मिल जाएगा देखो पाई बाई टू माइनस, यहां देखिए साइन इसको इससे कैंसिल कर दें तो साइन पाई मिलेगा, और साइन पाई का मतलब होता है जीरो, तो एक बटे दो यहां मिल जाएगा जीरो और ये आपका जीरो, साइन जीरो भी जीरो होता है, तो कुल मिला के ये जीरो हो जाएगा, आंसर हमें पाई बाई टू मिलेगा, पाई बाई टू। ठीक है, ये है क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां। चलो इसको भी नोट करो भाई। चलो इसको रब कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर बारहवां देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारहवां देखो, क्वेश्चन नंबर बारहवां क्या है। क्वेश्चन नंबर बारहवां कहता है कि देखो भाई, क्वेश्चन नंबर बारहवां है, इंटीग्रेशन की लिमिट है जीरो से पाई। क्वेश्चन नंबर बारहवां, इंटीग्रेशन की लिमिट है जीरो से पाई और यहां लिखा हुआ है x into d x divided by one plus sine x, one plus sine x, ये आपके पास क्वेश्चन है। ठीक है, जीरो से पाई और x into d x upon one plus sine x, ये आपका क्वेश्चन है। देखो इसको कैसे करोगे, बिल्कुल एकदम सिंपल सा काम है। इसको भी हम i बराबर लिख लें और इस पर इक्वेशन नंबर एक डाल लें। अब इसके बाद हम प्रॉपर्टी लगाएंगे, जीरो से पाई x का मान लिख दें pi minus x into d x divided by one plus sine x की जगह लिखेंगे पाई माइनस एक्स। ठीक है, और आगे देखो जीरो से पाई जबकि pi minus x into d x ज्यों का त्यों, यहां देखिए वन प्लस साइन 180 माइनस थीटा बराबर साइन थीटा होता है, यहां हम साइन एक्स लिख लेंगे और इस पर हम इक्वेशन नंबर दो डाल दें। अब देखो हम वही काम करेंगे, समीकरण एक और दो दोनों जोड़ दें, एक प्लस दो से पहला समीकरण और दूसरा समीकरण यदि जोड़ दिया जाए तो i और i जोड़ के हम दो आई लिखेंगे। यहां देखिए one plus sine x, one plus sine x मतलब हर आपका समान है, dx और dx common में है, तो बस जोड़ना क्या है, x के साथ में जोड़ना है पाई माइनस एक्स, ये x है और इधर पाई माइनस एक्स है, dx और dx आपका ये कॉमन ये लिख लिया हमने, और अपॉन में one plus sine x, one plus sine x, तो वन प्लस साइन एक्स आपका ये ज्यों का त्यों। ठीक है, इसमें आप देख सकते हो माइनस एक्स प्लस एक्स ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टू आई बराबर इंटीग्रेशन की देखो लिमिट वही है जीरो से पाई, जीरो से पाई और pi into d x divided by one plus sine x. इतनी बात ठीक है भाई। अब देखो यहां पर हमें पता है कि हम पाई का समाकलन नहीं करते, कांस्टेंट संख्या है, इसको हम समाकलन से बाहर निकालेंगे। इंटीग्रेशन की लिमिट है जीरो से पाई और ये आपके पास है वन इंटू डी एक्स अपॉन में वन प्लस साइन एक्स। बताओ भाई इतनी बात ठीक है। इसके बाद अब आगे देखो, अब आगे इसको थोड़ा और आगे बढ़ाओ तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं टू आई बराबर pi integration zero to pi, और यहां एक काम करते हैं कि वन माइनस साइन एक्स का आंसर में गुणा कर दें। ऊपर देखो हमने वन माइनस साइन एक्स लिख लिया, नीचे अगर वन प्लस साइन एक्स लिखा है इसमें भी हमें क्या करना है, वन माइनस साइन एक्स से गुणा करना है।
वन माइनस साइन एक्स से ऊपर और वन माइनस साइन एक्स से हमने नीचे गुणा कर लिया, ठीक है। ऐसा करने से हमें लाभ क्या हुआ, देखो लाभ बताते हैं। वन माइनस साइन एक्स आपका ये ज्यों का त्यों इंटू डी एक्स, जबकि नीचे आपके पास क्या बन जाएगा, देखो वन प्लस साइन एक्स में वन माइनस साइन एक्स का गुणा करोगे तो वन का square minus sine square x, और one minus sine square x बराबर हमें पता है कॉस स्क्वायर एक्स होता है। तो वन माइनस साइन एक्स और अपॉन में ये है कॉस स्क्वायर एक्स और इंटू डी एक्स। अब अलग अलग भाग कर दो तो यहां से हमें इस प्रकार से देखो जीरो से पाई एक बटे cos square x d x लिख दो, माइनस समाकलन, यहां देखिए ये पाई का गुणा सब में है ना, तो जीरो से पाई और ये आपके पास है sine x upon cos square x into d x. इतनी बात ठीक है। यहां से थोड़ा और आगे बढ़ाएंगे तो ये हमें मिल जाएगा जीरो से पाई एक बटे कॉस स्क्वायर को हम लिखेंगे sec square x d x, ठीक है। फिर इसके बाद माइनस का निशान लगाओ और साइन बटे कॉस को हम लिखेंगे जीरो से पाई लिमिट है, साइन बटे कॉस को हम लिखेंगे टेन एक्स, फिर एक कॉस और नीचे बचेगा, एक बटे कॉस मतलब सेक, तो सेक एक्स डी एक्स लिख दो, ठीक। तो इसके बाद देखो यहां पर आते हैं, यहां देखो ये है पाई और इसके बाद सेक स्क्वायर एक्स का समाकलन हमें पता है टेन एक्स होता है, लिमिट हमें रखनी है जीरो से पाई और ये आपके पास minus sec x into tan x का समाकलन हमें पता है सेक एक्स होता है, लिमिट है जीरो से पाई, इतनी बात ठीक है। इसके बाद अब लिमिट रख दें, आंसर आ जाएगा। देखो पाई और यहां से यहां से देखो पहले लिख दें टेन पाई फिर माइनस टेन जीरो, इसके बाद यहां देखो माइनस का निशान लगाओ, यहां लिख दें sec pi minus sec zero, ठीक है। चलो और आगे देखो पाई, यहां से टेन पाई को हम जीरो लिखते हैं, माइनस टेन जीरो का मान भी जीरो होता है, माइनस सेक पाई का मान होता है माइनस एक और सेक जीरो का मान भी एक होता है, ठीक। ये इस तरीके से देखो पाई और यहां से माइनस में ये माइनस का दो माइनस माइनस प्लस का दो पाई हो जाएगा, दो पाई। इधर हमारे पास टू आई चल रहा था, ये देखिए टू आई बराबर टू पाई, यहां से टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो बस आई बराबर हमें पाई मिल जाएगा, आई बराबर पाई, ठीक है। ये आपका आंसर है, आई बराबर पाई। क्वेश्चन नंबर बाईस का बारहवां है ये, और इसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह में। चलो अब रब कर लेते हैं इसको और क्वेश्चन नंबर तेरह को देखो।
देखो तेरहवां प्रश्न लिखा है, इंटीग्रेशन करना है, क्वेश्चन नंबर तेरह है, इंटीग्रेशन करना है आपको माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू तक इंटीग्रेट करना है और साइन की power seven x d x लिखा है, इसका हमें इंटीग्रेशन करना है। इसको हम आई बराबर लिख लें। देखो अभी हमने इससे पहले एक क्वेश्चन करवाया था, ये है क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां, और ग्यारहवां और इस प्रश्न में बहुत ज्यादा अंतर नहीं है। क्या है देखो, करना वही सब कुछ है। यहां पर उस रूप में ये लिखा है minus a to plus a f x d x, यही तो है। तो यहां से हम एफ एक्स बराबर लिख लें कितना, साइन की पावर सात एक्स, ठीक है। और अगर minus a to plus a होता है तो यहां पर हम पहले चेक करते हैं कि ये फलन हमारा समफलन है या विषम फलन है। तो यहां से x के जगह पर हम x बराबर माइनस एक्स रख लें और चेक करें तो हमें f ऑफ माइनस एक्स की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, साइन की पावर सेवन एक्स के जगह पर माइनस एक्स लिखना है। तो यहां से देखो माइनस साइन की पावर सेवन एक्स, तो कुल मिला के हम कह सकते हैं कि ये हमारे पास माइनस एफ एक्स हो रहा है। तो को माइनस अपना क्यों कहते हो, साइन की पावर सात को हम क्या लिखेंगे, साइन पावर सात को एफ एक्स लिखेंगे। तो एफ माइनस एक्स बराबर एफ एक्स मिल रहा है, इसका मतलब ये विषम फलन है, अतः एफ क्या है, विषम फलन है। और यदि विषम फलन होता है तो इसका आंसर कितना होता है, जीरो होता है। इसलिए integration of minus pi by two से plus pi by two sine की power seven x d x बराबर आपको क्या लिखना है, जीरो लिखना है। बस आगे अब हल नहीं करना है, ठीक है। केवल प्रॉपर्टीज यूज करके हम बता सकते हैं कि इस पूरे की वैल्यू कितनी होगी, जीरो होगी, ठीक है, क्लियर। चलो क्वेश्चन नंबर तेरह के बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर चौदहवें पे। क्वेश्चन नंबर चौदहवां देखो क्या है, चौदहवां देखते हैं, इसको रब कर लें। क्वेश्चन नंबर चौदहवां देखो, तो देखिए क्वेश्चन नंबर चौदहवां लिखा है integration zero to two pi cos की power five x d x. Question number चौदहवां, इसमें लिखा है इंटीग्रेशन की लिमिट है zero to two pi, zero to two pi cos power five x into d x, इसका हमें समाकलन करना है। देखिए इसको हम आई बराबर लिख लें। ये कौन से रूप का देखो क्वेश्चन है, zero to two a f x d x. हमने आपको एक प्रॉपर्टी बताई कि integration zero to two a f x d x अगर इस रूप में आपका कोई प्रश्न होता है तो इसका आंसर हो सकता है two time integration zero to a f f x d x, और इसी का आंसर जीरो भी हो सकता है। ये कब हो सकता है, तब हो सकता है जबकि F of two a minus x equal to यहां से हमें एफ एक्स मिलता है, तब ये होता है टू टाइम। और ये जीरो कब होता है, ये तब होता है जबकि f of two a minus x equal to यहां से माइनस एफ एक्स मिलता है। ये हमने आपको एक प्रॉपर्टी बताई। तो यहां देख सकते हो अगर इस प्रॉपर्टी को लगाएं तो यहां से हमें मान लेना है कि ये आपका कोई फलन एफ एक्स है जिसको हम लिखेंगे कॉस की पावर फाइव एक्स। अगर यहां से देखो ध्यान दें इसकी लिमिट कितनी है टू पाई, जीरो से टू पाई, तो इस टू पाई में से एक्स को घटा दें तो यहां से हम इस प्रकार इसको चेक कर ले पहले कि ये हमारे पास ये वैल्यू चेक करनी है two f of two a minus x equal to क्या एफ एक्स है या माइनस एफ एक्स है। तो यहां से हम एफ ऑफ एक्स के जगह पे क्या लिख दें, टू पाई माइनस एक्स लिख दें, और बराबर में यहां भी कॉस की पावर फाइव और एक्स के जगह पे लिख दें टू पाई माइनस एक्स लिख दें, तो 360, देखो टू पाई का मतलब कितना होता है 360, कॉस 360 माइनस थीटा बराबर होता है कॉस थीटा। तो यहां पर हमें मिल जाएगा कॉस की पावर फाइव एक्स, और ये कॉस पावर फाइव एक्स बराबर क्या है एफ एक्स है। देखो f of two pi minus x equal to कितना मिला, एफ एक्स मिला। इसका मतलब, इसका मतलब ये देखो टू टाइम करना है जीरो टू ए लिमिट। तो हमें इसका आंसर क्या देना है, इसका आंसर देना है टू टाइम इंटीग्रेशन लिमिट ये आधी करनी होती है, टू पाई को क्या लिखोगे, पाई लिखोगे, और यहां से कॉस की power five x d x, ठीक है, पहली वाली नंबर की, ठीक है। और इधर फिर अब ये दोबारा से देखो, फिर दोबारा करना है काम, क्या करोगे इसको फिर से देखो, अगर इसको हम ये मान लें ये आपके पास जो फलन लिखा है इसको अगर हम जी एक्स लिख दें तो ये जी एक्स बराबर कॉस की power five x d x, cos की पावर फाइव एक्स को मान लें, और फिर वही प्रॉपर्टी लगा दें, जी ऑफ यहां से एक्स के जगह पे पाई माइनस एक्स लिख दें, कॉस की पावर फाइव और एक्स के जगह पे पाई माइनस एक्स लिख दें, तो यहां से हमें क्या मिल जाएगा माइनस कॉस की पावर फाइव एक्स। यहां से देखिए माइनस ये जी एक्स हो गया, और यदि ये माइनस जी एक्स हो गया इसका मतलब, इसका मतलब इसका मान अब कितना हो गया, जीरो हो गया। तो यहां देख सकते हो I equal to two time integration zero to pi और कॉस की power five x d x को हम क्या लिख सकते हैं टू टाइम, और इसको हम जीरो लिख सकते हैं, जीरो से दो का मल्टीप्लाई जीरो हो जाएगा, ठीक है। दो बार देखो वही प्रॉपर्टी हमने लगाई, एक बार पहली बार जब प्रॉपर्टी लगाई तो ऊपर वाला देखो ये, ये ऊपर वाला इसका रिजल्ट आ रहा है, ऊपर वाला रिजल्ट, मतलब यहां से हमने टू पाई माइनस एक्स जब किया तो हमें एफ एक्स मिला। इसका मतलब हमें क्या करना है, टू से मल्टीप्लाई करना है और लिमिट को आधी करना है, जीरो टू पाई लिखना है, कॉस की power five x d x लिखना है। अब इस पर वही प्रॉपर्टी अगर फिर से लगा दी जाए, मान लेते हैं कि दूसरा फलन है कोई जी एक्स, उसको हमने लिख दिया कॉस की पावर फाइव एक्स, और यहां फिर वही प्रॉपर्टी लगाई कि पाई में से एक्स को घटा दिया तो g of pi minus x equal to कितना हो जाएगा, कॉस की पावर फाइव और एक्स को हमने पाई माइनस एक्स लिख दिया, तो यहां से कॉस की power five pi minus x को क्या लिखोगे, माइनस कॉस की पावर फाइव एक्स, यहां से माइनस और ये आपका जी एक्स है। तो अगर ये माइनस में आता है तो हमें पता है क्या होता है इसका रिजल्ट, इसका रिजल्ट देखो जीरो होता है, मतलब इसका रिजल्ट अब हमें जीरो मिल रहा है, तो टू इंटू जीरो मतलब जीरो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर चौदहवां नोट करें। इसके बाद देखो आगे क्वेश्चन नंबर पंद्रहवां देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रहवां, ठीक है, क्वेश्चन नंबर पंद्रहवां देखो, देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रहवां क्या है। क्वेश्चन नंबर पंद्रहवां इसमें लिखा हुआ है इंटीग्रेशन की limit zero to pi by two, integration की लिमिट है zero to pi by two, zero to pi by two sine x minus cos x, और अपॉन में लिखा है one plus sine x into cos x और इंटू डी एक्स। इसका हमें इंटीग्रेशन करना है, मान लेते हैं इसको आई, ठीक है। अब देखो क्या करना है, अब बच्चों यहां पर जीरो टू ए वाली प्रॉपर्टी है, देखो जीरो टू ए के फॉर्म में है ना ये फलन हमारा, तो हमें क्या करना है, integration zero to pi by two sine और एक्स को हमें लिखना होता है pi by two minus x minus cos x को pi by two minus x लिखना है, और अपॉन में यहां देखिए वन प्लस साइन और ये एक्स के जगह पे हमें pi by two minus x लिखना है, इंटू में कॉस और एक्स के जगह पे pi by two minus x लिखना है इंटू डी एक्स। इतनी बात ठीक है। और थोड़ा आगे बढ़ाएंगे तो इंटीग्रेशन जीरो से pi by two sine 90 minus theta, मतलब sine pi by two minus x equal to हमें लिखना है cos x minus cos pi by two minus x बराबर हमें लिखना है साइन एक्स, और अपॉन में यहां देखिए one plus sine pi by two minus x ये कॉस में बदल जाएगा और cos pi by two minus x ये साइन में बदल जाता है और इंटू डी एक्स, ठीक है। तो इसको हम इक्वेशन नंबर एक दें और इसको हम इक्वेशन नंबर दो दें। हमने जो प्रॉपर्टी लगाई अगर यहां आप लिखना चाहें तो उस प्रॉपर्टी को यहां लिख सकते हैं, zero to a f x d x बराबर होता है integration zero to a f of a minus x d x, ठीक। ये हमने प्रॉपर्टी यहां यूज की है। तो यहां देखो समीकरण एक और समीकरण दो, इन दोनों को आपस में यदि जोड़ दें, समीकरण एक व प्लस कर दें दो, एक प्लस दो से, तो हमें आई और आई का योग दो आई मिल जाएगा। आई में आई जोड़ोगे कितना हो जाएगा, टू आई हो जाएगा। और यहां आप देख सकते हो कि ये देखो हर तो दोनों का बराबर है, केवल अंश से अंश जोड़ना है, बस इतनी बात है। यहां dx दोनों जगह कॉमन मिल जाएगा, तो हमें देखो कितना मिल जाएगा, integration zero to pi by two sine x minus cos x, sine x minus cos x, ठीक है। dx और dx दोनों जगह से कॉमन है, हर भी आपका ये कॉमन आ रहा है, तो ये अंश केवल जोड़ना है, sine x minus cos x और प्लस करना है cos x minus sine x करना है, और ये dx देखो कॉमन आया है उसको ज्यों का त्यों लिख दें, और बटे में भी आपको one plus sine x into cos x ये ज्यों का त्यों रखें, ठीक है। तो यहां आप माइनस साइन एक्स से प्लस का साइन एक्स कैंसिल कर सकते हो, कॉस एक्स ये प्लस में है ये माइनस का कैंसिल कर सकते हो, तो यहां बचेगा देखो टू आई बराबर integration zero to pi by two. अब ऊपर जीरो है तो जीरो में किसी का भाग करोगे क्या आएगा जीरो, और जीरो का हम जब समाकलन करेंगे तो जीरो मिलेगा। टू आई बराबर zero, that is I equal to zero होगा। ये देखिए आपका आंसर, ठीक है, इस तरीके से। चलो इसको नोट करो, क्वेश्चन नंबर पंद्रहवां। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सोलहवें पर। देखिए क्वेश्चन नंबर सोलहवां, क्वेश्चन नंबर सोलहवां थोड़ा बहुत बड़ा प्रश्न है, अच्छा प्रश्न भी कह सकते हैं, बड़ा प्रश्न है। चलो इसको रब कर लेते हैं पहले, हैं। क्वेश्चन नंबर सोलहवें की तैयारी बनाओ भाई, तैयारी बनाने पड़ेगी भाई, हर चीज की तैयारी होती है, बिना तैयारी से कोई काम करोगे तो नहीं होगा, ठीक है। आपको अपने पढ़ाई पढ़ाई की भी तैयारी करनी है। पढ़ाई की जब तक आप तैयारी नहीं करोगे तब तक आप पढ़ नहीं सकते, ये पक्की बात है। अगर आप तैयारी के तहत पढ़ोगे, हमें तैयारी से पढ़ना है, हमें टाइम से पढ़ना है, ये सब कुछ करना है भाई। हमें अगर ये मान के चलो कि भाई हम पढ़ने को बैठ गए और आपने अपने मन मुताबिक कोई भी बुक उठा ली, तो ये कोई पढ़ने का तरीका थोड़ी है। आपके मम्मी ने कहा, आपके पापा ने कहा कि बच्चों बेटा पढ़ो, तो आपने अपनी एक जो भी आपके नजदीक बुक है उसको उठा ली और उनके सामने आप बैठ गए, तो ये कोई पढ़ने का तरीका नहीं। तैयारी से पढ़िए कि आपको आज क्या पढ़ना है और रूटीन से पढ़िए। बिना रूटीन से कुछ भी नहीं होता है, कुछ भी नहीं होता है। आपको अपने सोने जगने का भी रूटीन चाहिए, पढ़ाई का रूटीन सबसे बड़ी बात है। पढ़ाई के रूटीन के लिए आपको अपने सोने जगने का रूटीन बनाना होगा भाई। अगर आप बाय the way ये मानते हैं कि आज आपको ये लगा कि आज हमें बहुत ज्यादा पढ़ना है और आप कुछ इस तरीके से पढ़ रहे हो कि आज एक बज गया, रात को दो बज गया और पढ़ते जा रहे पढ़ते जा रहे, क्योंकि रूटीन है नहीं दो बजे का, रूटीन रोज का तो है नहीं दो बजे का। आज आपने दो बजे तक पढ़ लिया तो कल क्या होगा फिर? निश्चित रूप से कल की दिन भी आपका खराब होगा, ये पक्की बात है, कल का दिन भी खराब होगा, क्योंकि आपने दिन में सही पढ़ाई, रात में पूरा सो नहीं पाया। जब सोओगे नहीं, जगोगे नहीं, टाइम से सोना है, टाइम से जगना है। अगर आप निश्चित रूप से दो बजे तक रोज पढ़ते हो तो आपको कतई कोई परेशानी नहीं होगी, ये वादा है। दो बजे तक रोज पढ़ो, कोई समस्या नहीं। आठ बजे तक रोज सो, कोई समस्या नहीं। सुबह आठ बजे तक सो, कोई समस्या नहीं। बस ये है कि रूटीन होना चाहिए कि हम तो दो बजे रात तक पढ़ेंगे और सुबह उठ के हम आठ बजे तक सोएंगे, कोई समस्या नहीं। क्योंकि अगर आप एक दिन अगर ज्यादा जग लिया तो निश्चित रूप से आपकी दूसरे दिन खराब हो जाएगा। तो रूटीन से सोइए, रूटीन से जगिए और रूटीन से आप पढ़िए, तभी आपका भला हो सकता है। ठीक है, इस, इस पर रूटीन पर आप विशेष गौर करें और ज्यादा पढ़ सकते हो, ये भी पक्की बात है। भैया हमें अपने टाइम टेबल के मुताबिक पढ़ना है। चलो आते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रहवें पर। क्वेश्चन नंबर पंद्रहवां हमारे पास है, सॉरी पंद्रहवां तो कंप्लीट हो गया, क्वेश्चन नंबर सोलहवां ये आपके पास हम आपको क्वेश्चन नंबर सोलहवें के बारे में बता रहे हैं कि थोड़ा सा बड़ा प्रश्न है और इसको आराम से आ, अच्छे से समझेंगे। जीरो टू पाई इसकी लिमिट है और लिखा है log one plus cos x, one plus cos x और इंटू डी एक्स। ये आपके पास क्वेश्चन है, देखो ध्यान दें इसको हम कैसे करेंगे। देखो आपका जो ये जो आपका फलन लिखा हुआ है, जो आपका प्रश्न लिखा है, वो उसका समाकलन जीरो टू पाई हमें करना है। तो अब इसका मतलब तो सीधी बात है कि जीरो टू पाई वाली जो प्रॉपर्टी है उसको हमें अप्लाई करना है। तो चलो पहले नंबर पर तो उसी प्रॉपर्टी को अप्लाई कर लेते हैं, इंटीग्रेशन जीरो टू पाई और यहां है लॉग वन प्लस कॉस और एक्स के जगह पर हमें लिखना है पाई माइनस एक्स और ये dx। ठीक है, चलो थोड़ा और आगे बढ़ाएं तो ये हो जाएगा जीरो टू पाई और ये हमारे पास लॉग, यहां पर देखो cos 180 minus theta equal to होता है माइनस कॉस एक्स हो जाएगा, तो वन माइनस कॉस एक्स ये हो जाएगा। ठीक है, और ये इंटू डी एक्स आपका ये इक्वेशन नंबर सेकेंड है। ठीक है, प्रॉपर्टी लगाई तो ये आपका सेकेंड इक्वेशन बन गया। अब यहां पर हम दोनों समीकरणों को जोड़ दें, क्या लिख दें, समीकरण एक प्लस दो से, मतलब पहला समीकरण और दूसरे समीकरण को जोड़ने से हमें क्या मिल जाएगा, टू आई बराबर integration zero to pi log one plus log log one plus cos x और प्लस लॉग यहां लिख दें वन माइनस कॉस एक्स, और ये दोनों जगह dx है तो यहां से हम दोनों जगह से dx कॉमन ले लें, ठीक है। अब यहां से देखिए log m plus log n का फॉर्म लग रहा है, तो जब log m plus log n के रूप में होता है तो इसको हम लिखते हैं log m into n, ये m है ये n है, इसको हम लिख सकते हैं इंटीग्रेशन जीरो टू पाई और यहां लिख दें log one plus cos x into में one minus cos x into d x. बताओ ठीक है, log m plus log n बराबर log m into n, ठीक है। यहां देखो इन दोनों का आपस में गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा जीरो टू पाई और ये log one minus cos square x d x हो जाएगा, और वन माइनस कॉस स्क्वायर बराबर साइन स्क्वायर एक्स होता है, तो यहां हम लिख सकते हैं, देखो थोड़ा और आगे बढ़ाएं, बड़ा सवाल है हमारे पास, यहां थोड़ी जगह की प्रॉब्लम हो सकती है। ये है टू आई बराबर इंटीग्रेशन, लिमिट है जीरो टू पाई, लिमिट है जीरो टू पाई, और यहां लिख दें लॉग, इसको लिख सकते हैं one minus cos square x को लिख सकते हैं साइन स्क्वायर एक्स और ये इंटू डी एक्स, ठीक है। इसको अब हम यहां से देखो लॉग एम की पावर एन, एन ये कहां आता है, पहले आ जाएगा, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं जीरो टू पाई, और इसको पहले अगर लिख लें तो ये हो जाएगा two into log sine x into d x. इतनी बात ठीक है। यहां देखिए दो से इस दो को कैंसिल कर सकते हैं, तो ये हमारा प्रश्न हो जाएगा आई बराबर इंटीग्रेशन जीरो टू पाई और log sine x into d x. चलो यहां तक पहुंच गए, यहां तक किसी को कोई समस्या? एक बार फिर से समझें, हमने दिए गए प्रश्न में पहले प्रॉपर्टी लगाई, क्या ये पाई में से x घटाया, ये यहां से x के जगह पर पाई माइनस एक्स लिख दिया, तो यहां पर cos 180 माइनस एक्स बराबर हो जाएगा कितना, cos 180 माइनस एक्स बराबर माइनस cos x हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपके पास एक दूसरा इक्वेशन बन गया। बस इन दोनों इक्वेशनों को आपने जोड़ दिया तो ये हमारे पास हो गया log m plus log n के रूप में। Log m plus log n बराबर होता है log m into n, इनका दोनों का गुणा करेंगे तो वन माइनस कॉस स्क्वायर हो जाएगा, और वन माइनस कॉस स्क्वायर को हम साइन स्क्वायर एक्स लिख सकते हैं। तो log m की पावर n बराबर n पहले आता है, मतलब दो log sin x हो जाएगा, फिर दो से दो कैंसिल कर दें तो i बराबर ये, ठीक है, यहां तक क्लियर। चलो इसके आगे देखो, इसके बाद देखो अगर हम यहां पर इस प्रकार लिख दें कि यहां पर लिखा है log sin और इस x को अगर हम इस प्रकार लिख दें, इस x को हम लिख दें पाई माइनस एक्स, इस x को क्या लिख दें पाई माइनस एक्स, तो यहां पर हम यहां पर पाएंगे क्या log साइन एक्स पाएंगे। देखो क्या 180 माइनस एक्स बराबर साइन एक्स तो ये होता है, तो कुल मिला के वही फलन मिल गया जो सवाल में था। इसका मतलब सीधी बात है, इसको हम इस प्रकार लिख सकते हैं, किस प्रकार, दो से मल्टीप्लाई कर दें, लिमिट इसका आधा कर दें, ठीक है, और ये हो जाएगा log sin x into d x. अब बताओ भाई यहां तक हम पहुंच गए, ठीक है। अब वास्तव में एक ये हमारे पास अलग से प्रश्न है, ये आपका एक अलग प्रश्न है, देखो ये जो कि आपकी बुक में उदाहरण में दिया गया है, आपके बुक का जो एक उदाहरण है वो यही दिया गया है कि integration zero to pi by two log sine x d x की वैल्यू बताओ, ठीक है। ये अलग से प्रश्न है और बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बोर्ड एग्जाम में बहुत कई बार पूछा गया है, ठीक है। तो इसको यहां से समझ लेते हैं, इस प्रकार समझ लें कि i बराबर, ये देखो i बराबर टू और इस पूरे को हम I one लिख दें, इसकी वैल्यू अलग से ज्ञात कर लें, मतलब ये एक सवाल को अलग से लगा दें और फिर इसमें हम दो का मल्टीप्लाई करेंगे तब i की वैल्यू ज्ञात हो जाएगी, ठीक है। चलो अब करते हैं, देखो मा ये आपका जो, चलो इस पर नंबर तीन डाल दें, ये मानो कि ये इसका आंसर लिखा है, है ना, आई का मान जो भी होगा वही तो आंसर होगा, तो बस केवल I one की वैल्यू हम ज्ञात करके यहां रख देंगे तो हमें आई की वैल्यू मिल जाएगी। I one कितना है देखो, I one बराबर कितना है, I one बराबर है integration zero to pi by two और ये है log sine x d x. ये आपका एक सवाल यहां से स्टार्ट अब हो रहा है, एक दूसरा प्रश्न यहां से स्टार्ट हो रहा है। चलो यहां पर एक काम करते हैं, यहां पर इस पर भी हम एक नया नंबर कुछ डाल दें, ये चार नंबर डाल देते हैं इस पर, और इसके बाद यहां पर अब हम प्रॉपर्टी लगा दें zero to pi by two और यहां लिख दें लॉग साइन एक्स के जगह पर लिख दें pi by two minus x into d x. अब बता दो कोई समस्या, तो इसको हम इस प्रकार लिख सकते हैं zero to pi by two और लॉग साइन 90 माइनस एक्स, देखो pi by two minus x, sine pi by two minus x equal to cos x होता है और इंटू डी एक्स, ठीक है। अब ये देखो इस पर हम एक नया नंबर डाल दें लोग पांचवा, ठीक, ये पांचवा नंबर, और अब इन दोनों इक्वेशनों को यहां देखो जोड़ दें, दोनों समीकरणों को जोड़ दें। कौन कौन से समीकरण हैं, समीकरण है ये चार और ये पांच, समीकरण चार प्लस पांच से, मतलब चौथे और पांचवें के समीकरण को जोड़ने से, हैं, चौथा और पांचवें समीकरण को जोड़ने से हमें क्या मिल जाएगा, ये हो जाएगा two I one equal to integration की लिमिट है zero to pi by two और यहां देखिए लॉग साइन एक्स, यहां है लॉग कॉस एक्स, ये dx दोनों जगह से कॉमन है, हमें मिल जाएगा लॉग साइन एक्स plus log cos x और ये dx कॉमन है, ठीक, इतनी बात ठीक है। और आगे देखो two I one equal to integration zero to pi by two और यहां हम log log m plus log n बराबर log m into n, m into n मतलब log sine x into cos x और ये इंटू डी एक्स ज्यों का त्यों, इतनी बात ठीक है। यहां देखो थोड़ी सी और यहां पर हमें चेंजिंग करनी होगी, two I one equal to zero to pi by two, यहां देखो लॉग, यहां हम दो का मल्टीप्लाई करें, दो का मल्टीप्लाई करें मतलब two sine x into cos x, दो का भाग कर दें, दो का गुणा कर दें, इस प्रकार, ठीक है। ऐसा क्यों किया, क्योंकि ये सूत्र बनाना है हमें two sine x cos x बराबर साइन टू एक्स होता है, साइन टू एक्स की ये फॉर्मूला होता है। तो integration zero to pi by two, यहां लिख दें लॉग, इसको लिख दें साइन टू एक्स और अपॉन में टू और इंटू डी एक्स, इतनी बात ठीक है। यहां से अब हम एक काम और करेंगे कि log m बटे n का फॉर्मूला लगा दें, तो ये हमारे पास हो जाएगा integration zero to pi by two और log sine two x into d x minus integration zero to pi by two और यहां लिख दें log two into d x. अब बताओ भाई, ठीक है, और थोड़ा आगे बढ़ाएं, देखो अब ये फिर से एक नया सवाल बन गया, सवाल पे सवाल बनते जा रहे हैं, ये फिर से एक नया सवाल बन गया। यहां पर अगर हम 2x को t मान लें, देखो ध्यान दें 2x बराबर t मान लें, तो अगर 2x बराबर t है तो इसका अवकलन हमें मिल जाएगा 2dx बराबर dt, या ऐसे कहें कि dx बराबर कितना मिल जाएगा, आपको कहना है dx बराबर मिल जाएगा dt बटे दो, ठीक है। इस dx को हम dt बटे दो लिखेंगे, 2x को हम t लिखेंगे, लेकिन अब लिमिट भी तो चेंज हो जाएगी। चलो लिमिट भी चेंज कर देते हैं। जब x की वैल्यू पाई बटे दो लिखना है तो देखो ध्यान दें, x की जगह पाई बटे दो लिखोगे, दो से दो कट जाएगा, t की वैल्यू हम पाई लिख देंगे, ठीक है। और जब x की वैल्यू हम जीरो लिखेंगे तो t की वैल्यू जीरो हो जाएगी, इतनी बात ठीक है। तो अब हमारे पास लिमिट हो गई zero to pi by two के जगह पर पाई लिखना है, zero to pi, zero to pi. चलो यहां देखो, यहां देखो टू आई वन बराबर, ये है टू आई वन बराबर, यहां लिख दें इंटीग्रेशन की लिमिट बदल गई, जीरो टू पाई हो गई, जीरो टू पाई हो गई, और जीरो टू पाई के बाद यहां देखिए लॉग साइन टू एक्स को हमने टी माना है, dx को हमने dt बटे दो लिखना है, इतनी बात ठीक है। और आगे वाला ज्यों का त्यों लिखना है, माइनस ये देखो लॉग दो हमारे पास बाहर आ जाएगा समाकलन से, और यहां बचेगा समाकलन की limit pi by two, pi by two, और ये आपके पास वन इंटू डी एक्स।
इतनी बात ठीक है भाई, इतनी बात ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं। अब थोड़ा और ध्यान दें भैया, इतना यहां तक हम आए, एकदम कतई यहां से दिमाग आपका हटना नहीं चाहिए। तो देखो टू आई वन ये लिखा है ना, टू आई वन, यहां से अब हम थोड़ा पीछे आएंगे, थोड़ा पीछे आएंगे, देखो ध्यान दें, ये है हमारे पास टू आई वन, ये लिखा है टू आई वन बराबर, टू आई वन बराबर इंटीग्रेशन की लिमिट है जीरो से पाई, और यहां लिखा है log sine t, log sine t, log sine t d t, और बटे में दो लिखा है, तो चलो एक बटे दो हम यहां बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है। और फिर माइनस में लिखा है लॉग दो, लॉग दो, और इसके बाद वन लिखा है, वन का समाकलन x और लिमिट हमारे पास है जीरो से पाई बाई टू। इतनी बात ठीक है। और थोड़ा आगे आओ तो टू आई वन बराबर में वन बाई टू, यहां देखो ध्यान दें, यहां देखो ध्यान दें, अगर इसको हम ऐसा कहें कि यहां पर t के जगह पर पाई माइनस टी से अगर रिप्लेस करना चाहें, t को हम पाई माइनस टी से रिप्लेस करना चाहें तो साइन पाई माइनस टी बराबर साइन टी होता है, मतलब फलन हमारा चेंज नहीं हो रहा है। और अगर फलन चेंज ना हो तो इसको हम दो से मल्टीप्लाई करते हैं, लिमिट आधी करते हैं, पता है ना, दो से मल्टीप्लाई कर दें, लिमिट आधा कर दें और ये लिख दें log sin t d t, और माइनस में यहां देखिए log दो आपका ज्यों का त्यों, और यहां है limit pi by two minus zero लिखोगे, ठीक। अब थोड़ी सी बात और है भैया, दो से दो कैंसिल हो रहा है, यहां पर दो आई वन लिख दें, बराबर का निशान लगा दें, यहां देखो लिमिट जीरो से पाई बटे दो, इसको हम टी डी टी को एक्स डी एक्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये हमने आपको प्रॉपर्टी नंबर दूसरे नंबर पे लिखाई है, है ना, क्या लिखाई है कि टी डी टी अगर लिखा है तो उसको हम एक्स डी एक्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसको लिख दें log sine x d x लिख दें, कोई अंतर नहीं। और यहां से ये हमारे पास जो लिखा है पाई बाई टू लॉग दो, इसको हम ज्यों का त्यों लिख लें, ठीक है। अब बता दो भाई ये क्या है, ये क्या है, ये आपका I one है। क्या है ये I one? तो यहां देखिए दो I one बराबर, इसको हम लिखेंगे I one और माइनस में pi by two log two लिखोगे, इतनी बात ठीक है। अब देखो यहां समझो I one को इधर ले आओगे, I one इधर ले आओगे, तो I one अगर इधर आएगा तो हमें एक I one मिलेगा, दो I one में से एक I one घट जाएगा, एक I one मिलेगा बराबर में minus pi by two log two. अब देखो हमने I one की वैल्यू निकाल ली, ये क्या है I one की वैल्यू। अब इस I one का मान हम इक्वेशन नंबर तीन में रख दें, आंसर आपको यहां पर देखो, यहां पर थोड़ी जगह कम है, यहां पर समझ लेते हैं इतने में, बस केवल इतने में। I बराबर हमने यहां पर इक्वेशन नंबर तीन में क्या लिखा है, I बराबर दो I one ऐसा लिखा है। तो ये I की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दो इंटू I one, और I one का मान है minus pi by two log two.
इतनी है। बस इस दो से इस दो को कैंसिल करोगे तो minus pi log two answer आएगा। ये देखिए, ठीक है, ये आपका आंसर होगा इतना, ठीक। तो इसको यहां से देखो बड़ी तसल्ली से समझोगे, सोलहवां सवाल है और हमने जैसा कि बताया कि भाई ये इंपॉर्टेंट भी है और इसमें एक नहीं, एक नहीं तीन प्रश्न आपके कंप्लीट हो रहे हैं। एक तो ये लिखा है वो प्रश्न है और वास्तव में एक ये भी आपका एक नया प्रश्न है जो कि हमने बताया बहुत बेहद इंपॉर्टेंट है, ये वाला इतना, जिसमें हमने I one की वैल्यू निकाली। और इसके बाद देखो यहां से भी एक स्टार्ट होता है, एक प्रश्न यहां भी स्टार्ट होता है। देखो यहां से log integration zero to pi by two log sine two x d x, एक प्रश्न यहां भी एक ये स्टार्ट होता है, ये वाला। तो कुल मिला के हम ये कह सकते हैं कि ये प्रश्न कंप्लीट करने से आपको तीन प्रश्न कंप्लीट का करने का मौका मिल रहा है, तीन प्रश्न, ठीक है। और ये सभी प्रश्न बोर्ड एग्जाम में कई बार पूछे गए, इसलिए आप इसको अच्छे से नोट कर लें, अच्छे से नोट कर लें, ठीक है। चलो भाई अब आते हैं इसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्रहवें पर। क्वेश्चन नंबर सत्रहवां इसको रब कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रहवां देखो, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्रहवां देखो क्या है। क्वेश्चन नंबर सत्रहवां, ठीक है, चलो ये है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सत्रहवां। देखो बिल्कुल आसान है ये तो, बिल्कुल हलवा, एकदम हलवा। देखो सत्रहवां प्रश्न है, लिखा है इंटीग्रेशन की लिमिट है जीरो टू ए और यहां लिखा है under root x into d x divided by under under root x और प्लस में under root a minus x ये लिखा हुआ है, ठीक है। इसको हम आई बराबर लिख लें, बस इस पर प्रॉपर्टी अप्लाई करेंगे, आंसर आ जाएगा। बिल्कुल एकदम आसान सा प्रश्न है। देखो हमें क्या करना है, इंटीग्रेशन की लिमिट है जीरो टू ए और इस x को हम a minus x लिखेंगे, इस x को भी हम a minus x लिखेंगे, प्लस अंडर रूट ए और इस x को भी हम a minus x लिखेंगे, तो a minus minus plus x हो जाएगा, ठीक है। ये minus a plus a cancel हो जाएगा इंटू डी एक्स ज्यों का त्यों। तो आपके पास ये हो जाएगा zero to a under root a minus x into d x और divided by under root a minus x plus under root x. देखो यहां पर केवल अंडर रूट एक्स बचेगा। ये आपका दिया गया इक्वेशन, इस पर एक नंबर डाल दें और इस पर हमने प्रॉपर्टी लगाई और प्रॉपर्टी के बाद जो इक्वेशन होता है उस पर हम दो नंबर डाल दें, ठीक है। बस इन दोनों को आपस में जोड़ दें, समीकरण एक प्लस दो से। पहले समीकरण और दूसरे समीकरण को जोड़ने से हमें देखो आई आई दो आई हो जाएगा, इंटीग्रेशन की लिमिट जीरो टू ए। और यहां देखिए dx dx दोनों जगह से कॉमन है और हर आपका बिल्कुल जस्ट देखो बराबर बराबर है, केवल अंश से अंश जोड़ना है। तो यहां देखिए अंडर रूट एक्स है प्लस इसमें जोड़ना कितना है, under root a minus x जोड़ना है, और ये dx common और अपॉन में under root x plus under root a minus x, ठीक है। हर तो ये बराबर है तो ज्यों का त्यों लिखना है, केवल अंश और ये अंश जोड़ना है, ये दोनों अंश जोड़ना है, dx आपके पास कॉमन लेके यहां लिया। तो अब तो सीधी बात है भैया ये पूरा पूरा कैंसिल हो रहा है, तो टू आई बराबर ये हमारे पास zero to a one into d x, two i equal to one का समाकलन x लिखना है, लिमिट है zero to zero to a, ठीक है। तो ये हमारे पास हो जाएगा टू आई बराबर में, और इस x के जगह पे a लिखना है, माइनस x के जगह जीरो लिखना है, तब i बराबर हो जाएगा a by two, ठीक है। ये सिंपल है, नोट कर लें भाई इसको। इसके बाद इसके बाद अब आते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह में, ठीक है। इसको रब कर लें, क्वेश्चन नंबर अठारह देखें। क्वेश्चन नंबर जो अठारह है वो कुछ इस प्रकार से लिखा है। देखो अठारहवां प्रश्न है, लिखा है इंटीग्रेशन की लिमिट जीरो टू चार mod of x minus one और इंटू डी एक्स। इसको भी हमें अब देखो कैसे समाकलन करना है, समझो बात। हालांकि इस टाइप का अभी एक सवाल आपको हमने करवाया है और ये कोई सवाल है आपके पास पांचवा सवाल, छठवां सवाल, पांचवा और छठवें सवाल जैसा ही आपका ये सवाल है, ठीक है। थोड़ा सा हिंट कर देते हैं, आप इसको कर सकते हो बड़े आराम से। देखो इसको हम एक काम करते हैं, इसको हम इस प्रकार लिख लें कि जीरो से वन, देखो ध्यान दें, अगर x minus one बराबर जीरो लिखोगे, x minus one बराबर जीरो तो x बराबर एक ही तो आएगा। तो यहां से हम जीरो से एक तक इंटीग्रेट करें, जीरो से एक तक इंटीग्रेट करें, प्लस फिर एक से चार तक इंटीग्रेट करें, ठीक। इस प्रकार से हमने एक इस अंतराल में जीरो से चार अंतराल में एक और पॉइंट हमने एक ले लिया, तो जीरो से एक तक इंटीग्रेट करना है, फिर एक से चार तक करना है, ठीक है। अब यहां इस अंतराल में आप देख सकते हो किसमें, जीरो से एक में, इस अंतराल में आप देखो ध्यान से तो x minus one का जो मान होगा, x minus one का जो मान होगा वो कितना होगा, x minus one का जो मान होगा वो माइनस का होगा, मतलब शून्य से कम होगा। कोई भी मान इस इस अंतराल में आप रख दो, जीरो से आगे एक तक कोई भी मान लिख दें यहां पर, जीरो भले ही लिख दें वो भी ऋण में हो जाएगा, कहीं ऋण एक हो जाएगा, इसको जीरो माइनस एक तो माइनस की वैल्यू हो गई। और इसको और थोड़ा आगे बढ़ाएं, जीरो से आगे बढ़ा दें, मान लो एक बटे दो लिख दें तो एक बटे दो माइनस एक तो अभी देखो ऋण में आएगा। कुल मिला के इस अंतराल में x माइनस वन का मान माइनस में आएगा, ठीक है, माइनस में आएगा मतलब एक से छोटा, शून्य से छोटा है, ठीक है। और इसमें देखो यहां समझो इस अंतराल की बात करो वन टू फोर, इस अंतराल में बात करते हैं, इस अंतराल में x माइनस वन का जो मान होगा, इस अंतराल में x माइनस वन का मान होगा वो शून्य से बड़ा होगा। मतलब एक से चार के बीच में कोई भी संख्या रख दो, एक रख दो, दो, देखो एक से आगे बढ़ाओ, दो लिख दो, तीन लिख दो, तो आपको क्या मिलेगा, आपको ये प्लस में मिलेगा। जैसे दो में से एक घटाओगे तो दो में से एक घटाओगे एक, तीन में से एक घटाओगे तो भी आपको प्लस में मिल रहा है। मतलब कुल मिला के हम ये कहेंगे इस अंतराल में x माइनस वन का मान प्लस में आएगा, मतलब शून्य से बड़ा आएगा। तो हम ये ये हमने इसलिए लिखा कि इसकी वैल्यू आपको माइनस में लिखनी है, minus integration zero to one x minus one into d x, जबकि इसकी वैल्यू आपको प्लस में लिखनी है one to four x minus one into d x, ठीक है। इसका समाकलन करना है आपको और फिर इसके बाद लिमिट रखनी है। मेरे ख्याल से आप तो कर सकते हो, एक्स स्क्वायर बटे दो माइनस एक्स और इसमें लिमिट रखना है जीरो टू वन, और इसको भी हम इसी प्रकार एक्स स्क्वायर बटे दो माइनस एक्स और इसमें लिमिट रखनी है वन टू फोर, ठीक है। यहां लिमिट रख लें और इसका आंसर आ जाएगा। इसके बाद आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस को देखो भाई, उन्नीसवां प्रश्न क्या है, इसको आप कर लें, पूरा करना है भैया, इसको यहीं नहीं छोड़ना है, आपको पूरा करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखो, तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, लिखा है दर्शाइए कि लिमिट जीरो टू ए, इंटीग्रेशन की लिमिट है zero to a f x into g x into d x बराबर two integration zero to a f x d x. इसको हमें इतना सिद्ध करना है। देखो ध्यान दें, क्वेश्चन नंबर है उन्नीस और इसमें हमें सिद्ध करना है इंटीग्रेशन की लिमिट है जीरो टू ए और ये है एफ एक्स इंटू में जी एक्स इंटू डी एक्स और ये बराबर हमें प्रूव करना है two integration zero to a, two integration zero to a f x into d x के बराबर हमें प्रूव करना है। इसको हमें इसके बराबर प्रूव करना है, जबकि आगे कुछ शर्तें दी गई हैं, हमें दिया गया है, जबकि दिया है, क्या दिया गया है, हमें दिया गया है एफ एक्स बराबर f of a minus x के बराबर है, तथा एक बात और दी गई है, ये है हमारे पास g x plus g of a minus x, ये बराबर हमें चार दिया गया है। दो बातें ये दी गई हैं और इसकी मदद से हमें सिद्ध करके दिखाना है ये इसके बराबर है।
बड़े आराम से देखो समझ सकते हो, इसमें ऐसा करते हैं एल एच एस ये ले देते हैं, इसको हम आई बराबर लिख लें और ये है integration zero to a f x into g x into d x. इतनी बात ठीक। यहां पर देखो अगर हम प्रॉपर्टी अप्लाई करें zero to a f x d x बराबर क्या होता है, ए में से एक्स घटाना है, तो यहां पर हम कर देते हैं zero to a f of इस एक्स को ए माइनस एक्स लिख दो इंटू जी इस एक्स को भी ए माइनस एक्स लिख दो इंटू डी एक्स, ठीक है। अब देखिए और थोड़ा आगे बढ़ाएं, यहां से हमें f of a minus x बराबर एफ एक्स दिया गया है, तो बहुत अच्छी बात है, इसको हम एफ एक्स लिख देते हैं, इंटीग्रेशन की लिमिट जीरो टू ए और इसको हम एफ एक्स लिख दें, ये हमें दिया गया है भाई f of a minus x बराबर एफ एक्स, तो f of a minus x को हम एफ एक्स लिख लें इंटू यहां देखो g of a minus x को क्या लिख सकते हैं, इससे यहां देखो इससे जी ए माइनस एक्स बराबर हम लिख सकते हैं चार माइनस जी एक्स। बताओ भाई इसमें तो कोई समस्या नहीं, इसमें तो कोई समस्या नहीं, इसकी वैल्यू अगर ज्ञात करनी है तो जी एक्स को इधर ले जाना है, माइनस में हो जाएगा। तो यहां से हम g of a minus x को लिखेंगे, कितना लिखेंगे, चार माइनस जी एक्स लिखेंगे। इतनी बात ठीक है भाई, इतनी बात बिल्कुल ठीक। और थोड़ा आगे आओ, इंटीग्रेशन जीरो टू ए इस एफ एक्स का अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो चार इंटू एफ एक्स, चार into f x into d x minus integration zero to a और इस एफ एक्स का यहां भी गुणा करना है तो हमें मिल जाएगा f x into g x into d x मिल जाएगा। बोलो मिलेगा कि नहीं? अब आप ध्यान से देखो तो ये हमने जो माना था ये आई, इसको आई माना था, तो ये तो ये इतना देखो आई बन गया, बन गया कि नहीं? चलो यहां लिख देते हैं आई बराबर आई बराबर चार को हम समाकलन से बाहर करेंगे, इंटीग्रेशन की लिमिट है जीरो टू ए और इसको लिखेंगे f x into d x और फिर माइनस इसको हम क्या लिखेंगे, आई लिखेंगे, इसको आई लिख दें और ये माइनस का आई इधर आएगा तो इस आई में जोड़ के हम इसको दो आई लिख देंगे, दो आई बराबर चार इंटीग्रेशन जीरो टू ए यहां f x into d x लिखेंगे। अब बस दो का डिवाइड कर दो तो आई की वैल्यू हमें मिल जाएगी, दो से डिवाइड करोगे चार को तो दो मिल जाएगा, integration zero to a f x into d x, ये देखो आर एच एस, ठीक है, यही तो हमें प्रूव करना था, ठीक। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर उन्नीस में कंप्लीट होता है। हम ऐसे कह सकते हैं कि आपकी पूरी एक्सरसाइज फिनिश हो, होना ही वाली है, या कह सकते हैं हो गई, क्योंकि यहां पर दो प्रश्न आपके जो विकल्प में दिए गए हैं बिल्कुल आसान आसान से प्रश्न हैं, थोड़े से आ, अगर जल्दबाजी में समझें तो आप इनको समझ सकते हो। रब कर दें इसको, इसको रब कर लें और ये छोटे जो प्रश्न हैं आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन उनको भी कवर कर लेते हैं। देखो इसमें लिखा हुआ है, बीसवां प्रश्न इस प्रकार से लिखा है, इंटीग्रेशन की लिमिट है माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू, और ये हमारे पास है एक्स क्यूब और फिर इसके बाद में plus x into cos x और प्लस टेन की पावर फाइव एक्स और प्लस वन और ये इंटू डी एक्स। इस प्रकार से देखो ये है, ठीक है। हमने आपको बताया, थोड़ा गौर करें, थोड़ा गौर करें, हमने आपको ये बताया कि अगर minus a to plus a हो तो x के जगह पर माइनस एक्स लिख के देख लें, और यदि फलन की वैल्यू माइनस में आती है, फलन की वैल्यू माइनस में आती है तो, तो उसको हम जीरो के बराबर लिख लेते हैं। यही तो है ना बात। तो यहां पर ऐसी, यहां पर ऐसी ही कंडीशन कुछ दिखाई दे रही है कि अगर ये x लिखा है, इस x को हम अगर माइनस एक्स लिख लें और इस पर क्यूब लगा दें तो क्या हो जाएगा, माइनस एक्स क्यूब हो जाएगा, माइनस, और इसको हमने अगर एफ एक्स लिखा है तो इसको क्या हम माइनस एफ एक्स लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। थोड़ा सा जल्दबाजी में बता रहे, एक मिनट थोड़ा सा समझ लेते हैं, बड़े पूरा ही बता देते हैं आराम से। देखो समझो, इसको हम ऐसे कर लें, integration minus pi by two से पाई बाई टू और x का cube plus x into cos x plus tan की पावर फाइव एक्स, इसको हम एक प्रश्न यहां तक मान लेते हैं, ठीक है, यहां से यहां तक प्लस, और यहां से देखिए integration minus pi by two से प्लस पाई बाई टू और यहां वन इंटू डी एक्स लिख दें, ठीक है। अब इस पर आप थोड़ा गौर करें, इस पर अगर हम ये मान लें कि ये हमारे पास एफ एक्स है, पूरे फलन को हम एफ एक्स मान लेते हैं, मान लेते हैं कि एफ एक्स बराबर है x cube plus x into cos x plus tan की पावर फाइव एक्स, इस पूरे को हमने एफ एक्स लिख लिया। अब यहां x के जगह पर अगर माइनस एक्स लिख दें, x की जगह माइनस एक्स लिख दें, तो यहां पर देखो ये हो जाएगा माइनस एक्स का क्यूब प्लस ये हो जाएगा माइनस में x इंटू में कॉस माइनस में x प्लस टेन की पावर फाइव एक्स के जगह पर माइनस एक्स, जहां हमने x दिखाई दे रहा था वहां पर हमने माइनस एक्स लिख दिया। तो अब आगे क्या मिलेगा, देखो ये तो माइनस एक्स क्यूब हो जाएगा, कॉस माइनस एक्स बराबर कॉस एक्स होता है, लेकिन माइनस ये लिखा है तो minus x into cos x ये हो जाएगा, ये भी देखो हो जाएगा माइनस टेन की पावर फाइव एक्स हो जाएगा, ठीक है कि नहीं। अब तीनों जगह से माइनस यदि हम कॉमन लें तो ये हो जाएगा एक्स क्यूब प्लस में एक्स इंटू कॉस एक्स ये भी प्लस में और टेन की पावर फाइव एक्स ये भी हमें प्लस में मिल जाएगा। तो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि ये देखो एफ एक्स है, मतलब एफ माइनस एक्स बराबर अगर माइनस एफ एक्स आता है, एफ माइनस एक्स बराबर अगर माइनस एफ एक्स आता है तो इस पूरे फलन को हम क्या लिखते हैं, शून्य लिखते हैं। तो इसका मत, इसका मतलब सीधी बात है कि इस पूरे को हम शून्य लिख लें। देखो ध्यान दें, आई बराबर इस पूरे को शून्य लिख लें, इसको क्या लिख लें, जीरो, और प्लस इसका वन का समाकलन x लिख दें और बस लिमिट रख दें माइनस पाई बटे दो से प्लस पाई बटे दो, ठीक है। तो ये हो जाएगा पाई बटे दो minus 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 plus pi बटे दो, मतलब इसका आंसर हमें पाई लिखना है। पाई बटे दो प्लस पाई बटे दो कितना होगा, पाई होगा। तो इसका आंसर हमें कितना लिखना है, पाई लिखना है बीसवें प्रश्न का, ठीक है। इसके बाद आपके पास एक और प्रश्न है किस्मा, हालांकि ये प्रश्न जो दिखाई दे रहे हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में पूछे गए हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो थोड़े से बड़े हैं। चलो अब हम क्वेश्चन नंबर इक्कीसवां भी आपको बताएंगे। क्वेश्चन नंबर इक्कीसवां देखो, ठीक है, इक्कीसवां प्रश्न क्या है, ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर इक्कीसवां है। इसमें लिखा है इंटीग्रेशन की लिमिट जीरो से पाई बटे दो, जीरो से पाई बटे दो, और ये लिखा है लॉग, लॉग चार प्लस तीन, चार प्लस तीन साइन एक्स, चार प्लस तीन साइन एक्स, और बटे में लिखना है चार प्लस तीन कॉस एक्स और ये डी एक्स, ठीक है। ये आपके पास प्रश्न है। देखो इसको कैसे करोगे, इसको हम i बराबर लिख लें और इस पर इक्वेशन नंबर एक डाल दें, तो जीरो टू ए वाले फॉर्म में है ये, तो यहां पर हम प्रॉपर्टी यूज करेंगे zero to pi by two log four plus three sine x को हम लिखेंगे pi by two minus x upon, यहां भी आपको ऐसा ही लिखना है, four plus three cos x को लिखेंगे pi by two minus x, ठीक है, और ये डी एक्स जो का इतनी बात ठीक। चलो थोड़ा और आगे बढ़ाओ, इंटीग्रेशन की लिमिट जीरो से पाई बटे दो और यहां लिख दें लॉग, यहां समझो चार प्लस तीन sine pi by two minus x बराबर कॉस एक्स, साइन का में बदलेगा कॉस में, तो यहां हमें कॉस एक्स लिखना है, अपॉन में चार और यहां cos pi by two minus x बराबर ये साइन में बदल जाएगा, चार प्लस तीन साइन एक्स, ठीक, ये इस तरीके से इंटू डी एक्स। अब देखिए ये इस पर हम नंबर डाल दें दो, समीकरण एक और समीकरण दो, दोनों समीकरणों को जोड़ दें। क्या लिख दें यहां, समीकरण एक प्लस दो से दोनों को जोड़ने से हमें मिल जाएगा टू आई बराबर integration zero to pi by two. यहां देखिए इसको प्लस इसको जोड़ना है, dx dx common मिल जाएगा। यहां लिख दें लॉग चार प्लस तीन साइन एक्स अपॉन में लिखना है चार प्लस तीन कॉस एक्स, और इसके बाद यहां प्लस का निशान लगा के इसको जोड़ दें, कितना लॉग चार प्लस तीन कॉस एक्स और अपॉन में लिखना है चार प्लस तीन साइन एक्स, ठीक है, और ये इसको लिखना है बाद में ये dx common वाला ज्यों का त्यों।
अब देखो log m plus log n बराबर log m into n, इन दोनों का गुणा हो जाएगा। तो यहां से हमें देखो कितना मिल जाएगा, टू आई बराबर इंटीग्रेशन की लिमिट है जीरो से पाई बटे दो, और यहां लिखेंगे log इन दोनों का गुणा कर दें, किनका, चार प्लस तीन साइन एक्स, और अपॉन में यहां लिखना है चार प्लस तीन कॉस एक्स, और इनटू का निशान लगा के ये लिख दें चार प्लस तीन कॉस एक्स, चार प्लस तीन कॉस एक्स, और अपॉन में लिखना है चार प्लस तीन साइन एक्स। तो अब आप यहां से देख सकते हो इंटू डी एक्स ज्यों कहते हो, यहां देख सकते हो ये इससे कैंसिल हो रहा है, ये इससे कैंसिल हो रहा है। तो हमें इस प्रकार से देखो टू आई बराबर इंटीग्रेशन जीरो से पाई बटे दो और लॉग एक मिल रहा है, पूरा कैंसिल होगा, क्या मिलेगा, एक मिलेगा, लॉग एक की वैल्यू जीरो होती है, तो इस प्रकार से ये पूरा जीरो हो जाएगा। टू आई बराबर zero, that is I equal to zero. ये इस प्रकार से देखो इसका आंसर हमें जीरो मिलेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से बच्चों ये एक्सरसाइज में जो 21 प्रश्न थे पूरे कंप्लीट किए। समाकलन के प्रगुण के आधारित हमने जो आपको बताया कि इस एक्सरसाइज से एक प्रश्न अवश्य आएगा, एक प्रश्न अवश्य आएगा, ठीक है। इसको अच्छे से नोट कर लें और साथ ही साथ इसके जो एग्जाम्पल है उनको भी आपको जरूर लिखना है, जरूर कवर करना है, ठीक है, जरूर अच्छे से। हमने जैसा कि बताया कि जो उसमें उदाहरण नंबर सैंतीस दिया गया है, तो वो सैंतीस उदाहरण है, जीरो से पाई बटे दो तक इसका इंटीग्रेट लॉग साइन एक्स का करना है। लॉग साइन एक्स dx का ये जरूर आता है, बहुत बार आया है, सैंतीसवां एग्जाम्पल, ठीक है। इसको भी आप अच्छे से तैयार कर लें। चलो अब इसके बाद हम ये कह सकते हैं कि समाकलन आपका लगभग खत्म हो गया है। अब विविध उदाहरण इसको कंप्लीट करेंगे और विविध एक्सरसाइज जो है आपकी अगले लेक्चर में हम विविध एक्सरसाइज कंप्लीट करेंगे, जो आपकी अध्याय सात पर आधारित विविध प्रश्नावली है उसको, ठीक है। इसमें आपके सभी मिले जुले सवाल होते हैं, अब तक जो आपने समाकलन के प्रश्न पढ़े हैं वो सभी मिले जुले मिला के यहां पर सवाल होते हैं, तो इसको हम अगले लेक्चर में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो बच्चों आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो को लाइक ना किया हो तो लाइक जरूर कर दें, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में।